हेलो फ्रेंड्स स्वागत है मेरे चैनल मीनू व्लोक्स यूट्यूब चैनल में आज मैं आपको आमले से बनी हुई खट्टी मिठी रेस्पिस खाऊंगी जिसके लिए हमें चाहिए घाई सोगरम आवला और जाई सबसे 100 गराम चीनी सबसे पहले मैंने आवलो को धो खरो अबाल लिए है और इसकी फारी करलिए और इसको मिक्सी में पीस लिया है कि इसको एकदम बारीक पीसना है कि इसके बाद मैंने एक अड़ाई लिया है उसमें एक चमच घी डाला है और उसमें चार चोटे चमच पानी और चिन्नी एड़ कर दिया है चिन्नी को थोड़ी से मेल्ट कर लो और उसके बाद आमला डाल लो फिर इसको कुप अच्ची तरह हिलते रो आमला और चिन्नी मेल्ट हो जाएगी इन्नी मेल्ट होने पर इसमें आदे से भी कम चमच जीरा थोड़ी सी काली मिर्च आदे से भी कम चमच काला नमक एक चुटकी नमक और आदे से भी कम चमच जीरा डाल कर इसको च्चतर मिला लीजिए यह गाड़ा होने लग जाए तब इसमें एक चुटकी खाने वला रंग मिला दीजिए देखिए फ्रेंट से गाड़ा हो गया है और कितना अच्छा कलर आया है अगर आपको कलर कम लगे तो इसमें और भी रंग खाने वला रंग डाल लीजिए और इसको पकाते रहो इसको छोड़ना नहीं है इसको इलाती ही रहना है इसके बाद मैंने दो इलाची कूटकर डाली है इसमें छोटी बड़ी दोनों इलाची याड़ कर लो इससे और भी स्वाजिस्त हो जाएगा और खुश्भू अच्छी आएगी जब यह गाड़ा हो जाये तब हम एक प्लेट में इसको ठोड़ा सा डालकर देखेंगे अगर यह फैलता है तो इसको और पकाएंगे अगर नहीं फैलता तो इसको एक मिनिट और पका कर क्या आफ गैस बंद करदेंगे एक प्लेट लीजिए उसमें घी लगाकर यह सारा मिशन डालीजिए और इसको अच्छे तरह फिला लीजिए इसको दो तिन घंटे सूखने दीजिए सूखने के बाद इसको काट लीजिए इसको अपनी मन्चाई शेप में काट लीजिए अगर आपको तब भी गिल्ला लगे तो इसको और सुका लीजिए अगर आपको मेरी एडिश अच्छे लगी तो इसे लाइक कीजिए कमेंट कीजिए शेयर कीजिए जिरूर बताइए कैसे लगी थैंक्यू